एक दिन एक स्वार्थी लोमडी ने एक सारस को रात के खाने के लिए आमंत्रित किया। सारस निमंत्रन से बहुत खुश हुआ क्योंकि उसे खाने का काफी शोक था। वह समय पर लोमडी के घर पहुची और अपनी लंबी चोच से दरवाजा खट-कटाया। लोमडी ने उस घर पर आमंत्रित किया और अंदर अंदर आने को कहा। फिर उसे खाने की मेच पर ले गई और उन दोनों के लिए उतले कटोरे में खूब सूप परोसा। चुकि कटोरा सारस के लिए बहुत उतला था इसलिए वह सूप बिलकुल नहीं पी सकती थी। लेकिन लोमडी ने जल्दी से अपना सूप चाट लिया। सारस गुस्से में परेशान थी लेकिन उसने अपना गुस्सा नहीं दिखाया और विनम्रता से वेवहार किया। वही उसने मन ही मन एक योजना बनाई लोमडी को सबक सिखाने की। उसने फिर लोम्री को अगले दिन रात के खाने पर आमंत्रित किया जब लोम्री उसके घर पर आई तब उसने भी सूप परोसा लेकिन इस बार सूप को दो लंबे लंबे संक्रे फूल दानों में परोसा सारस ने अपने फूल दान से सूप को खा लिया लेकिन लोमडी अपनी संकिर्ण गरदन के कारण उसमें से कुछ भी नहीं पी सकी अब यहाँ देखकर लोमडी को अपनी गलती का एहसास हुआ और वह भूका घर चला गया दोस्तों इससे हमें यह सीख मिलती है कि एक स्वार्थी कार्य जल्दी या बाद में उल्टा अवश्य ही पड़ जाता है